विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा-8 प्रथम सत्र इकाई 2 ईदगाह, इस इकाई के अभ्यास-स्वाध्याय के प्रश्न उत्तर के बारे में समझेंगे। ईदगाह यह मुंशी प्रेमचंद की एक कहानी है। इन्होंने कई कहानियाँ लिखी थी, वह आप गए बार पढ़ चुके हैं, तो यह लेखक का नाम भी याद रखना। अभ्यास प्रश्न 1, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। 1, हामिद ने चिमटा ही क्यों खरीदा? चिमटा ही क्यों खरीदा, कोई दूसरी चीज़ क्यों न ली? उत्तर, जब हामिद की दादी तवे पर रोटी पर से रोटियां उतारती थी तब दादी की उंगलियां जल जाती थी। चिमटा होने पर उंगलियां नहीं जलेगी। उसके पास 3 ही पैसे थे, इसलिए उसने खिलौने मिठाइयाँ न खरीदकर चिमटा ही खरीदा। बच्चों, तो इसके लिए पैसे कम होने के कारण उसने सिर्फ चिमटा ही लिया। अगर दूसरी चीज़ ले लेता तो क्या हो जाता, उसके पास पैसे नहीं बचते। 2, हामिद चिमटा खरीदने के कौन से कारण बताता है? हामिद ने जो चिमटा खरीदा तो उसने क्यों खरीदा, उसका क्या कारण बताता है बच्चे लोगों को, उसके मित्र लोगों को? तो उत्तर, हामिद ने चिमटा खरीदने का कारण बताता है कि इस कंधे पर रख दिया तो, इसे अगर कंधे पर रख दिया तो क्या बन जाएगा, बंदूक। हाथ में लेने पर फकीरों का चिमटा। चिमटा मंजीरे का काम भी आ सकता है। चिमटा आग पानी में आंधी तूफानों में भी डटा रहता है, यह कारण बताता है। मतलब चिमटे के बहुत सारे उसने उपयोग बताए और इसी कारण की वजह से उसने खरीदा, ऐसा वह अपने मित्रों को बताता है। प्रश्न तीसरा, बूढ़ी अम्मा का क्रोध स्नेह में क्यों बदल गया? उत्तर, हामिद ने चिमटा लाया तो अम्मा को दुख हुआ, उसकी बेसमझी पर क्रोध आया। मगर हामिद कहता है कि रोटियां पकाते समय तुम्हारी उंगलियां जल जाती थी, इसलिए मैं चिमटा लाया हूँ। यह सुनकर बूढ़ी अम्मा का क्रोध स्नेह में बदल गया। उसने जब बच्चे ने कहा अपने हामिद ने कि तुम्हारी उंगलियां जल जाती है इसलिए मैंने लाया, तो उसका जो अम्मा का क्रोध था वो कम हो गया और वह स्नेह में बदल गया।
चार, अब आप चिमटे के प्रयोग की तरह रुमाल के विविध प्रयोग बताइए। यहाँ पर आप लोगों को रुमाल के विविध प्रयोग बताने हैं। तो उत्तर, रुमाल बहुत ही काम की चीज़ है। तेज धूप में उसे सिर पर बाँध सकते हैं। अगर थैली न हो तो साग सब्जी आदि के काम आ सकता है। हाथ, मुंह और पसीना पोंछने के काम आता है। सूती रुमाल मास्क की जगह पर काम आता है। इस तरह अनेक प्रयोग होते हैं। अभी हाल में कोरोना चल रहा है तो सबसे ज़्यादा लोग रुमाल ही बांधते हैं। तो ऐसे विविध उपयोग होते हैं। आप और भी उसके उपयोग लिख सकते हो। प्रश्न दो, इस कहानी का शीर्षक ईदगाह ही क्यों रखा गया? इसके अलावा आप कौन सा शीर्षक देना चाहेंगे? उत्तर, ईद की नमाज पढ़ने लोग ईदगाह जाते हैं। इस पाठ में ईदगाह के विषय में बताया गया है। बच्चे और बूढ़े सभी में उत्साह होता है। ईदगाह की विशेषता ए विशेषताएं प्रकट होती है, इस कारण ईदगाह यह शीर्षक रखा गया है। ईदगाह के अलावा हम हामिद का चिमटा एवं अम्मा पर प्यार यह शीर्षक देना चाहेंगे, क्योंकि कहानी का पूर्ण उद्देश्य उससे जुड़ा हुआ है। जो हामिद के चिमटे पे ही पूरा पाठ है, इसके लिए हामिद का चिमटा यह शीर्षक दे सकते हैं। और अम्मा का प्यार, उसका अम्मा पर बहुत प्यार था, बहुत उस पर प्यार करता था, इसलिए अम्मा का प्यार यह भी हम शीर्षक देंगे तो बहुत उचित रहेगा। प्रश्न तीन, निम्नलिखित परिच्छेद को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों को उत्तर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मैं परिच्छेद पढ़ रहा हूँ, आप श्रवण करें। हमारे इतिहास और पुराणों में परोपकार के अनेक उदाहरण मिलते हैं। दधीचि ने मानव कल्याण तथा असुरों के संहार के लिए अपना शरीर त्याग दिया। राजा शिबी ने पंडु के प्राण की रक्षा के लिए अंग दान किए। महर्षि दयानंद ने विष मिलाकर प्राण लेने वाले अपने रसोइये जगन्नाथ के प्राणों की रक्षा धन देकर की। वर्तमान में भी अनेक सामाजिक संस्थाएं परोपकार के लिए अपना धन और समय भारतीय समाज को दे रही है।
भारतीय समाज में युगों से परोपकार की सुरसरी प्रवाहित होती आई है। यहाँ ऋषि मुनियों ने यही सीख दी है कि निराश्रित को आसरा दो, दीन दुखियों और वृद्धों की शारीरिक और आर्थिक मदद करो, भूखों को भोजन करवाओ, विद्वान हो तो विद्या का प्रचार कर समाज का उद्धार करो। यहाँ सदा सबकी भलाई में ही अपनी भलाई मानी जाती रही है। संसार के सभी धर्मों का मूल परोपकार है। किसी भी संत महात्मा ने इसके बिना मनुष्य जीवन को सार्थक नहीं माना, सार्थक नहीं माना। लोग परोपकार के लिए ही औषधालय, गौशालाएँ और धर्मशालाएँ बनवाते हैं। सभी अपनी सामर्थ्य और शक्ति के अनुसार परोपकार करते रहे तो समाज एवं देश की उन्नति होती रहेगी तथा वसुधैव कुटुंबकम वसुधैव कुटुंबकम की भावना फैलेगी। अब इसके आधार पर हम प्रश्न उत्तर समझेंगे। प्रश्न एक, ऐतिहासिक ग्रंथों में परोपकार के कौन कौन से उदाहरण मिलते हैं? उत्तर, ऐतिहासिक ग्रंथों में परोपकार के अनेक उदाहरण मिलते हैं। दधीचि ने मानव कल्याण मानव कल्याण और असुरों के विनाश के लिए अपना शरीर त्याग दिया। राजा शिबी ने पंडुक के प्राण की रक्षा के लिए अंगदान किए। महर्षि दयानंद सरस्वती ने विष देने वाले रसोई की धन देकर उसके प्राणों की रक्षा की। तो इस तरह से कई कई लोगों ने देश के ऐतिहासिक ग्रंथों में अपने लोगों के परोपकार के लिए कुछ न कुछ किया है। तो उस परोपकार के ये दो तीन उदाहरण इस परिच्छेद में से हमें मिलते हैं। दो, ऋषि मुनियों ने हमें क्या सीख दी है? उत्तर, ऋषि मुनियों ने हमें यह सीख दी है कि निराश्रित को आसरा दो, दीन दुखियों को वृद्धों की आर्थिक और शारीरिक मदद करो, भूखों को भोजन और विद्वान हो तो विद्या प्रचार करो। तो यह हमें सीख दी है कि जो गरीब होते हैं जो दुखी होते उनकी मदद करना चाहिए। अगर वृद्ध हो तो उसको आर्थिक मतलब पैसे और शारीरिक रूप से पन आप उसकी मदद कर सकते हो और आपको ज्ञान है तो आप वो ज्ञान भी बांट सकते हो। तीन, देश एवं समाज की उन्नति किस प्रकार होगी? उत्तर, सभी लोग अपनी सामर्थ्य और शक्ति अनुसार परोपकार करते रहे तो समाज एवं देश की उन्नति होगी। अगर सभी लोग हमारे शक्ति के हिसाब हिसाब से, सामर्थ्य के हिसाब से अगर परोपकार करते रहे, लोगों की मदद करते रहे तो देश की उन्नति होती रहेगी। और प्रश्न चार, विलोम शब्द लिखिए। आश्रित, निराश्रित, अवनति, उन्नति। विलोम शब्द को विरोधी शब्द अथवा विरुद्धार्थी शब्द भी कहते हैं, तो ये हमें याद रखना है। प्रश्न पाँच, परिच्छेद के आधार पर अपने साथियों से पूछने के लिए तीन प्रश्न बनाइए। हमें तीन चार प्रश्न बनाना है। उत्तर एक, वर्तमान समय में सामाजिक संस्थाएं क्या करती है? दो, संसार में धर्म का मूल क्या है? तीन, वसुधैव कुटुम्बकम कुटुंबकम की भावना कैसे फैलेगी? तो और भी हम बहुत सारे प्रश्न बना सकते हैं इसमें। अब प्रश्न छः, इस परिच्छेद को उचित शीर्षक दीजिए। तो उत्तर, उचित शीर्षक परोपकार का महत्व। आप और भी एक दो उचित शीर्षक आप दे सकते हो। प्रश्न चार, तुम भी हामिद की तरह किसी मेले में गए होंगे, वहाँ तुमने क्या क्या खरीदा और क्यों? आप कभी मेले में गए हो? तो आप जिस मेले में गए हो वहाँ पर आपने क्या खरीदा और क्यों खरीदा, तो उसका कारण भी आपको यहाँ पर लिखना है। यह प्रश्न आपको लिखना है। अब प्रश्न पाँच, यदि तुम्हें मेले में अपनी दादी के लिए कुछ खरीदना हो तो क्या खरीदोगे और क्यों? तो यहाँ पर आपकी अगर दादी न हो फिर भी आपको प्रश्न का उत्तर लिखना है। आप कल्पना करके आप इस प्रश्न का उत्तर लिखो।
स्वाध्याय। प्रश्न एक, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। एक, रोजे के दिन मुसलमान क्या करते हैं? उत्तर, रोजा एक महीने तक होता है। सूर्योदय से सूर्यास्त तक कुछ भी खाते पीते नहीं है, उसे रोजा कहते हैं। रोजा मुसलमान लोगों का धार्मिक फर्ज है। तो इस तरह से वह कुछ भी नहीं खाते। कहा जाता है कि वह जो थूक आता है तो वो थूक भी वह बाहर फेंक देते हैं। तो इतना जोरदार उपवास उनका होता है। अब दो, रमज़ान ईद के दिन मुसलमान लोग कहाँ जाते हैं? उत्तर, रमज़ान ईद के दिन मुसलमान लोग नमाज पढ़ने के लिए ईदगाह जाते हैं। जब रमज़ान ईद आती है एक महीने के बाद, तो वह ईद के दिन वह बहुत खुशी खुशी नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं। ऐसे तो वह सभी रोज़ नमाज पढ़ते हैं। तीन, दुकानों में कौन कौन से खिलौने मिल रहे थे? उत्तर, दुकानों में भिश्ती, सिपाही, गुजरिया, राजा, वकील, धोबिन आदि मिट्टी के खिलौने मिल रहे थे। अब आपको यहाँ पर एक पेंसिल दी हुई है, उस पेंसिल में शब्द के समानार्थी शब्द और विरोधी शब्द दोनों लिखना है। तो आप अब शीतल, शीतल का क्या लिखोगे? तो ठंडा, समानार्थी शब्द ठंडा, विरोधी शब्द आएगा क्या आएगा? उष्ण। प्रसन्न का आएगा समानार्थी खुश और उसका विरोधी आएगा उदास। गरीब का आएगा दीन और गरीब का विरोधी शब्द आएगा अमीर। अंधकार का अंधेरा समानार्थी शब्द, विरोधी शब्द प्रकाश। स्नेह का समानार्थी शब्द प्रेम और उसका विरोधी शब्द घृणा। पुरानी का पुरानी का प्राचीन और विरोधी शब्द होगा उसका नई।
प्रश्न चार, मुहावरों का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। एक, बेड़ा पार लगाना, मुसीबत से बचाना। ईश्वर ही सभी का बेड़ा पार लगा सकता है। जो ईश्वर होता है वही हमें मुसीबत से बचा सकता है। दो, बाल बाका ना होना, मतलब जरा भी नुकसान न होना। ये मुहावरा का अर्थ है दुश्मनों ने बहुत जोर लगाया मगर हमारा बाल बाका न हुआ। मतलब दुश्मन जो है हमारा बहुत नुकसान करना चाहते थे मगर हमारा कुछ न हुआ। तीन, छाती पीट लेना, दुख प्रकट करना। अनहोनी होने पर लोग छाती पीट लेते हैं, मतलब दुख प्रकट करते हैं। दिल चीरना, बहुत दुख पहुंचाना। बेटे के बुरे कामों में माँ का दिल चीर लिया, माँ का दिल चीर लिया। प्रश्न चार, रूपरेखा के आधार पर कहानी पूर्ण कीजिए। यहाँ पर रूपरेखा दी हुई है, उसके आधार पर हमें कहानी लिखनी है। एक नगर में दो स्त्रियाँ, एक ही बालक के लिए दावेदार, आपस में तकरार, मामला न्यायाधीश के समक्ष, दोनों की बातें सुनना, न्याय करना, बालक के दो टुकड़े करके बांट लो, एक स्त्री मौन, दूसरी का रोकर कहना, बच्चे को न काटो, उसे ही दे दो। न्यायाधीश का फैसला, रोती हुई स्त्री को बालक सौंपना। अब आपको यहाँ पर एक वीडियो बता रहा हूँ, वो वीडियो देखिए और आप कहानी पूर्ण कीजिए और एक नोटबुक में लिख लीजिए।
राजा का अनोखा न्याय। एक राजा था। उसके राज्य में सभी लोग उसके न्याय से प्रसन्न रहते थे। एक दिन दो महिलाएँ आपस में झगड़ते हुए एक बच्चे को लेकर आईं। एक बोली,
महाराज, ये मेरा पुत्र है।
दूसरी बोली,
नहीं नहीं महाराज, ये झूठ बोल रही है। ये मेरा पुत्र है, मैं ही इसकी असली माँ हूँ।
उसने पुत्र को ज़मीन पर रख दिया और बोली,
महाराज, न्याय कीजिए।
राजा ने दोनों की बातों को ध्यान पूर्वक सुना। उसने अपने एक सेवक को बुलाया। राजा बोले, हे राजपुरुष, इस बच्चे के दो टुकड़े कर दो और दोनों स्त्रियों को एक एक भाग दे दो। सभी दरबारी राजा के विचित्र न्याय को सुनकर आश्चर्यचकित हो गए। वे एक दूसरे का मुँह देखने लगे। राजपुरुष तलवार लेकर पुत्र के पास पहुँचा। उसको देखकर उसमें से एक स्त्री राजा के समक्ष जाकर विलाप करने लगी और बोली,
महाराज, दया कीजिए, बच्चे के दो टुकड़े मत कीजिए। मेरा पुत्र दूसरी स्त्री को ही दे दीजिए। कम से कम मेरा पुत्र जीवित तो रहेगा।
उसके विलाप करने की दशा देखकर राजा बोले, यही इस बच्चे की असली माँ है। इस पुत्र को इसी को दे दो और दूसरी स्त्री को बंदी गृह में डाल दो। सेवकों ने वैसा ही किया। सारे दरबारी खुश होकर महाराज के न्याय की प्रशंसा करने लगे।
प्रश्न पाँच, निम्नलिखित अपूर्ण कहानी को अपने शब्दों में पूर्ण कीजिए। मौसम में ठंडक बढ़ने लगी थी। माँ सोचने लगी कि इस साल ढेर सारे स्वेटर बनाकर बेचने हैं, जिससे अंकित की दसवीं कक्षा की फीस और पढ़ाई का खर्चा निकाला जा सके। अंकित के पापा नहीं थे, एक बड़ी बहन थी। अंकित अपने घर में समृद्धि लाने के लिए प्रतिदिन सोचता रहता है। तो अब आपको ये कहानी आगे बढ़ानी है। तो अंकित क्या क्या सोच सकता है, आप सोचिए कि माँ को मदद मिले तो शायद ऐसा सोचे कि मैं रात को पढ़ाई करूँगा और दिन में दो तीन घंटे कहीं पर काम करूँगा, या तो माँ को मदद करेगा। उसकी माँ स्वेटर बना रही है तो उसकी माँ को वो मदद करेगा, या तो फिर कोई ऐसी स्पर्धा हो जो स्पर्धा में वह भाग ले और वहाँ से उसे पैसे मिले, जैसे कि कौन बनेगा करोड़पति, इसमें भी भाग ले सकता है। तो आपको जो अच्छा लगे, जैसे उसकी माँ को मदद मिले, वो हिसाब से आपको कहानी आपको यह कहानी पूर्ण करनी है। आप अपने दिमाग से यह कहानी पूर्ण कर लीजिए। पाठ पूरा।